ऐसा क्या है जो आपको किसी दूसरे इंसान की इतनी जरूरत महसूस कराता है किसी को खोद दिने की प्रॉब्लम मुख्य रूप से मानसिक है और भावनात्मक है आपको शालिंता के साथ जीवन में आगे बढ़ जाना आना चाहिए आपके पास ये दो चोईसेस हैं या तो आप दुनिया को अपनी जहाओ तले जीने दें या आप खुद किसी और की जहाओ पाने के लिए तड़पते रह सकते हैं नमश्कारम सद्गुरू जब कोई रिष्टा तूट जाता है तो इतना दर्द क्यों होता है मैं इससे आगे नहीं बर पा रही हूँ इसने मेरे अंदर एक खाली पंसा छोड़ दिया है क्या इस वक्त आपको इस शरीर के अंदर जीवन के बुनियादी प्रक्रिया दिख रही है इसे और कुछ नहीं चाहिए यह कुछ चीज़ों पर निर्भर होती है यह होना तसुभाविक है आपके अस्तित्वी की बहुत इक प्रक्रिया कुछ चीज़ों पर निर्भर होती है आपको खाना है, आपको सांस लेनी है, आपको पानी पीना होता है कई चीज़ें आपको सेवाएं चाहिए रख रखाव चाहिए लेकिन वो जो इस जीवन को पैदा कर रहा है ऐसा लगता है कि वो अपने आप में एक संपून प्रक्रिया है इसे किसी और के सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है कैसा है? आपको ऐसा लगता है? आप ऐसा मैसूस करते हैं? आयो ना ऐसा ही है तो ऐसा क्या है? जो आपको किसी दूसरे की इतनी ज़ादा ज़रूरत महसूस कराता है यह आपके विचार का सभाव है आपकी भावनाओं का और यहां तक की जीवन के कुछ खास पड़ावों में शायद आपके शरीर का भी सभाव है अब शरीर एक चीज़ हो गई आपने इसे नहीं बनाया आपने देखा होगा आपने अगर बस किसी किताब में थोड़ी सी दिल्चस्पी भर ले ली आप एक सस्पेंस थ्रिलर पड़ रहे हैं आपकी सारी शारीरिक जरूरतें गायब हो जाएंगी आपने इस पर गौर किया है? आप बस एक कच्रा सस्पेंस थ्रिलर पड़ रहे हैं पर यह काफी है? दो घंटे आपने खाने के या इसके या उसके बारे में नहीं सोचा सारी शारीरिक जरूरतें जैसा गायब हो गई हैं है कि नहीं? तो इसके परे बड़ी आसानी से जाय जा सकता है अगर आप चाहें तो मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आपको यह करना ही है अगर आप चाहें तो ऐसा हो सकता है शरीर पर बड़ी आसानी से महारत हासिल की जा सकती है इसमें कोई संगहर्ष नहीं है अब खोदेने का प्रॉबलम मुख्य रूप से मांसिक है और भावनात्मक है तो आप जो हैं उसकी मनो वैज्ञानिक से नचना कम से कम आप जो हैं उसका मांसिक धाचा आप के द्वारा बना हुआ होगा होना चाहिए यह न तो अगर आप अपना मांसिक धाचा खुद त्यार करते हैं तो आप इसे एक दुखित संभावना में बदलेंगे या एक आनंदित संभावना में आगर आप थ्यार कर रहे हैं तो, मैं बात कर रहा हूं, आप अपने लिए क्या चाहेंगे? आप अपने पलोसी के लिए क्या चाहेंगे, इस पर भैस हो सकती है. कम से कम आप अपने लिए तो दुख नहीं हिं चाहेंगे. कोई इंसान ऐसा नहीं चाहता तो जाहिर है कि आपने अपनी मानसिक प्रक्रिया या मानसिक धांचे को जागरुकता के साथ वैसा नहीं गड़ा है जैसा आप चाहते हैं तो कहने का मतलब क्या ये है कि पुफ, कल अगर रिष्टा चला गया तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है मैं परसों से जीना जारी रखूँगा नहीं, नहीं, बात ये नहीं हो रही है बात पस इतनी है कि आपको जीवन के साथ ऐसे जीना चाहिए कि आप इसी पल किसी और के लिए मरने को तयार हो लेकिन अगर ऐसा हो ही क्या कि वो कल मर गए आप नहीं, दूसरा मर गया तो आपको शालींता के साथ जीवन में आगे बढ़ना आना चाहिए लेकिन आज आपको ऐसे जीना चाहिए जैसे आप इस इंसान के लिए बढ़ने को तयार हैं सच में तयार नहीं तो जीवन में कोई पवित्रता नहीं होगी अगर आपने इसको एक लॉजिकल हिसाब किताब बना लिया कि आखिर मैं एक सोतंतर जीवन हूँ मुझे बला किसी और की जरूत क्यों होगी आपका जीवन बेहत बदसूरत बन जाएगा आपको ऐसे जीना चाहिए जैसे मैं तुमारे बिना नहीं जी सकता लेकिन कल अगर ऐसा हो ही गया वो कल है अगर ऐसा होता है कि वो व्यक्तिगायब हो गया मर गया या मुक्त हो गया या जो भी हो गया तब आपको इस ऐसे देखना चाहिए यह जीवन एक स्वतंत्र टुकड़ा है, लेकिन आज अगर आप इसे ऐसे देखेंगे, तो आपका जीवन बदसूरत बन जाएगा, तो लोग यह अंतर नहीं देख पाते, या तो वो निर्दई या याश बन जाते हैं, या वो इतने कमजोर और गुमसुम हो जाते हैं, वो अ शुरवात में ही वो थोड़ी खुशी जान पाते हैं, उसके बाद ही अलगातार उलजन और तकलीव बन जाते हैं, जादातर लोगों के लिए यह दुरभाग किया है, आपने इस वाले की प्रकृति का अनुभवी नहीं किया है, आप दूसरे की प्रकृति को समझने की कोश कर रहें, ऐसा कभी नहीं होने वाला, अगर आपका रिलेशनशिप बहुत बढ़िया है, तो जादातर समय ऐसा इसलिए है, क्योंकि दूसरा व्यक्ति बहुत अच्छा है, यह जीने का बुरा तरीका है, आया ना, आपका अपने आसपास के सभी लोगों के साथ बढ़िया स च्छाओं तले जीने दें, अपनी च्छाओं के आराम में, या आप खुद ही किसी दूसरे की च्छाओं पाने के लिए तरपते रह सकते हैं, यह चोईस हर इंसान के पास होती है, की किरा है, यह चोओनी जएसामेश फाया बभलिडे के लिए ठय है, तरह रहादी है, हो हमोगों नापका है, यह पकुछाओं